हाई बच्चों गुड मारिंग द्रास्त विचे माईसल बीडी गुपता आज मैं बताऊंगा फ्लॉइड क्या है बायन्ट फोर्स क्या है या थ्रस्ट क्या है बायनसी क्या होती है तो आइए देखते हैं है नुट सबसे पहलें फिद्र मता है औउब से मिट्रो चाहिआ अब कििसमें युटा फ्लूईड और बड़े क् LGB्लास में इसे इटेल बनाए जायेगा ड्रास में एफ्लीड क्या हुट मालव आप क्लास नाइट में और टेन में फिर आगे गए ग्रेजुएट हुए फिर पोस्ट ग्रेजुएशन मास्टर ऑफ साइंस आओगी किस से मैथमेटिक्स में भी है वेटा उसमें है अब यहां तो पढ़ोगे यह और बड़े होगे जब जाओगे अनसी करने 2006 में थाए फ्लूइड डाइनामिक्स तो यहां वेट फ्लूइड डाइनामिक्स तो इसमें क्या है यहां अच्छे से पढ़ो क्लास नाइट में अप टू ग्रेजुएट तर फिर आगे जाओगे तो एक पेपर होता है फ्लूइड डाइनामिक्स वहां मिलेगा आपको पढ़नेगा तो यहां पर देखू वेटा फ्लूइड क्या होता है फ्लूइड का हिंदी होता है तरल और बहुत ही प्यारा एक रसियर बर्डर रीच लग हुए जिसमें इसको क्या बोलते है जीद पास्त इसको फ्लूइड बोलते हैं देखो वेटा पढ़ाई तो करना ही है साथ साथ दूसरी भांसा भी सीखते रहने हैं क्यों पढ़ने लिखने के बाद जाव मिले तो मिले नहीं मिलेगा तो एक आप्सन बना के रखना चाहिए जैसे और अपने घर में बड़े भाई होगे और रिक्वेस्ट कीजिए कि रसीयर मासा सीखें रसीयर मासा बहुत रीचलंग में अच्छा है यहां पर तो एक नाव आता है जीदकौस्ती जीदकौस्ती मतलब तरब फ्लूइड बोलते हैं तो देखो बेटा यहां पर फ्लूइड क्या होता है इसको डिफाइन तरबाएड प्लूइड साम्थिंग वीच फ्लूइड इसकार फ्लूइड या दूसरी टर्म में कर सकते हैं और सबस्टेंस वीच केन फ्लूइड इस टो भी फ्लूइड यहां बेलिखते हैं इसकी डिफनीशन आज सबस्टेंस which can flow which can flow is got fluids something which flow is got fluids fluids or substance which can flow is got fluid fluid and easy way is better so this is metal substance is three solids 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 liquids gas gases so here fluids which can flow is said to be fluid now you can see how water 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 PM how water in water in water in water बाहने कागून होता है Gκyc होती है उसमें बाहने का गून होता है इस लिए इसको लिकुइट और गाइस सजू इतने भी होते हैं इनको किस्னी में रखते हैं फ्लॉइट की सरीज में रखता है यहां पर लिकुइट रेंड गैस को किस में रखता है lipstick current करें हैं इसमें क्या होता है वाघ्ष होता है और से फिक्स होता है इसमें वा नहीं होता है होता है क्योंकि देखो और कुई जिस भी अगर अगर यहां पर इसमें न तो इसका वालूम फिक्स होता है और ना ही सेफ फिक्स होता है तो यहां पर एक बार और इसलिए का जाता है और सबस्टेंस प्रीच कें फ्लो इससे टू भी फ्लॉइड अब देखो वेड़ा आगे पड़ते हैं इसको कनेक्ट करके बाइएंड फोर्स या अब थ्रस्ट क्या है अब थ्रस्ट बहुत इसको समझते हैं सबसे पहले इसका इस्क्रीन सब्सक्राइब लेलो तमने बताए वेड़ा फ्लॉइड इसका इंदी क्या होता है तरव होता है और रसियर्भास हमें क्या होते हैं जीद कॉस्ती और यहां पर जब हायर क्लास में जाओगे एक पेपर होता है फ्लॉड डायनामिक्स वहां मिलेगा आपको और ज्यादा देखने को यहां पर इसको कोई पूछते हैं क्या है डिफ्नीशन इसको डिफाइब करो तो हम बोलते हैं आज सबस्टेंग्स वीच कें फ्लूड इससे टो वी फ्लूइड और यहां पर हम जानत सबस्टेंग्स की कितने ही श्टेक्स होती है मे Understood ही 3 होती है है तो चौरी कीजस में और ना हर यहँ पर यह होगी फ्लॉड के बारे में अब बैटा आझ कि का है और या उसको और अप्थरे शब यहां पर इसको समझने के लिए वेटा बहुती एक इजी डेवो देखांगा आपको बहुत इजी प्रेक्टिकल है वो समझे लेंगे और लिख लेंगे बायम फोर्स या अफ्थराज बायम फोर्स या अफ्थराज या अफ्थराज इसे करते लेंगे बायम फोर्स या अफ्थराज इसे करते हैं इसके लिए क्या करेंगे बायम फोर्स या अफ्थराज इसको समझने के लिए क्या करेंगे सबसे पहले देखेंगे कि हमारे डेली लाइट में यह कहां-कहां देखने को मिलता है तो कहां-कहां देखने को मिलेगे बेटा देखो गाव में कुवां होता है कुवां देखाओगा आपने तो उसको उसमें क्या करो एक बाल्टी को डालो पानी निकालने के लिए जब बाल्टी पानी के अंदर जाती है तो क्या होती हलकी हलकी लगती है जैसे उपर की तरफ खींचते हैं जैसे पानी कांटेक्ट से उपर आती है उसमें भारी लगती है वहां अब तरश्टक देखने को मिलेगा बाइ और परस्बार मुन्ध करेया शर्जाशनम में उसके तैराकि होता ऐसे तैरता है जब तैरता है वहां भी क्या होता है वहां पर भार्मी लगता है ऐसे आएसे करेगा तो जिस डारेक्शन में श्रॉ पाइं गरता है उसको क्षा भलते हैं बाइंट फॉर्स होता है हमेशा पर के यह हो गया ते यह हो गया और टेरने वार हैं को हम आप जाते हैं तेर्ने के लिए नियर तराब में पानी के लिए दो हलता है पानि में बाता है धिर मशनकी आपने बाहर ही की लगका को न्यूंच के वाथना अनवा से में फिर उपर आके उपर आजाता है वहां ले बायन फोर्स देखने में अगला क्या होता है वेटा यह तो गया इस में और आगे इसको देखते जाएगा अगला कुमे में क्या करते हैं बाल्टी को डालते हैं तो बाल्टी के अंदर पानी होता है उसके अंदर जाती है तो हलकी लगती है जैसे उसको उपर खींचते हैं उपर आती है पानी के उपर आती है तो उसे में भारी लगती है उसका रीजन क्या होता है क्यों ऐसे होता है व देखो में इसको define us define के लिए सबसे पहले क्या करेंगे सबसे पहले सबसे पहले क्या करना होगा कि हैं हमरे आश्वास कहा देखने मिलता है ग्यां डिखने को डालो प्लास्टिक होता है पानी में डालो ऐसे दबाते है नीच से पानी क्या करता है उसको उचाल देता है वहां बान आन्प ja यह गया त candle doti in order to chill AND a こuna को बाल को डालो को भालती डालो और जब डालते हम समझेंगे इसको ठीक है प्रैक्टिकली समझेंगे तब ही लिखेंगे बिना समझें लिखेंगे इस्टार्ट नहीं करेंगे यह बीकर हो गया इसमें पानी यहां तक पानी ले आपने और यह गेंद को हम डालते हैं तेखिए गेंद ऊपर की तरफ दिख रही है ऐसे आप जैसे मैं क्या करूंगा इसको दबाऊंगा अपने हाँ से यानि फोर्स एपलाइए करूंगे इस पर आप नीचे बाटम में आ गई जैसे अपने हाथ पटाऊंगा फिर उपर आ जाएगी क्यों उपर आ रही है क्योंकि जो फ्लूइड है यह जो लिक्वीड है वाटर अब क्या करती है इस गेत पर याँद वाले सिर्फिस पे और इधर चारो से लगाती है उपर तरफ जाओ क्यों लगाती है इसको इन शालनेके लिए क्षानने के लिए उस को क्या बोलता है वसक्तaron करते हैं और कोई पूछते हैं ऑ ю उसके का मैं इसको बताएं कि इस दिज्छ चाहिए और पानी भर लिया इसको लिखना है जाना लेखिन समझे बीना समझे नहीं लिखेंगे हैं अमने क्या किया पुरा भर के पानी भर लिया इसमें टाप तक हाद भर लिया पानी अब अब मैं क्या करूंगा यह सालिड है और यह क्या हो गया फ्लूइड बोलने पानी लिया है हमने इसमें भाने गून होता है यह लिक्विड हो गया ठीक है अब इस सालिड को मैं इसमें डालोंगा देखते जाना वेता ध्यान से इसी पर डिफिनीशन बनेगी अपनी इसको मैं क्या करूंगा ऐसे डालोंगा देखो वेता पानी बीर यह निचे की तरह अगर इतना डाला यह मार्क करलो कालेवली मिसाल कर दो की इतना झाना इसका वालूं में अंदर पानी की अंदर है उतरही वालूं क्या हुआ है जीतना पानी नीचे गिरा अभी बाहर की तरangle गिरिए उसको ग्लेक्ट करते हैं क्या इस दूसरे पीकर में होने यहां के वहीं क्या होता है वहीं वायनड्फे जो किसी आपजेक्ट पर लगता है उज्हां पर की तरफ लगेगा यानि ये क्या करेगा अगर इतना वालुम हुम ने क्या किया यहां तक यहां तक डुबाया अपने वालुम के बरावर क्या करता है water displace करता है और जीतना displaced water बाइंट फोर्स जो ही सब्जेक्ट पर करेगा ऊपर की तरफ लगता है इस पर उपर की तरफ लगता है यहां तक यह तो अपने वालून के बराबर वाटर डिस्प्लेस किया अगर मैं ज्यादा डूबा और थोड़ा ज्यादा गुबाता हूं और थोड़ा गुआता हूं प्रेंध नार अब क्या होगा षिको वार nervous वाटर ज्ब्लेक्ट हैं वाटर ज्यादा डिस प्रें इसमें से ज्यादा पानी निनकल रहा है वाटर वकशना के श्काने कर लेते हैं ज Glory स्गार मैंने कि यह बहुत हीजी है घुमेट करना है तो मैं बोलते हैं में असाली इसमें डुबाएं जाता है इसको उचाल के बाहर निकालने के लिए बाहर निकल जाए इसके लिए फोर्स एपलाई करती है इसको बाहर निकालने के लिए एक बाहर निकालने के लिए फोर्स एपलाई करती है और इसको क्या बहुते है वाइंट फोर्स के वैलू कितनी होता है हुआ हैं इसके बांद चीफिस sonu brut Salvador के अंतर अपने बालम के वे रहावर जितना बादर डिस्प्लेस किया है उसको वेट कर लो जो वेट आएगा वही क्या होता है वायंड फोर्स होता है तो हम देखो वेटा कैसे डिफिनिशन बनाते हैं वेन साली इज डिफिन इन दफ्लूइड देन दफ्लूइड एप्लाई एफोर्स आनि टू इजेक्ट इट आउट इसेट वेटा वायंड फोर्स की वैलू कितनी होती है जीतना वालूम डूबा है इसमें अपने वालूम के बराबर यह जो सालीड है पहुत जितना वालूम है उतने वालूम के बराबर वाटर को 1 निकाल दिया है बाहर की तरब और उसको हमने क्या किया उतने जो समझना है लिखना है लिखते हैं मतलब जब वेन अब अगला वर्ड के आएगा डिपड डुबाया जाता है इसमें अनगल यह मतला वेनी मतलुबा यह मैं सबस्राइऑ हैं मौन् नच हानो रुछ गला जाएगा जा डिखते हैं लिगयां जाना है इससे ह्के इसाविनreen दसे खाल दसे राग। और जलो बुड़ को जा करतके से जद चासण को खर conscious पानी लिक्वीड के मालकुल इसको फोर्स क्यों लगा रहा है इसको इजेक्ट उछालने के लिए बाहर निकालने के लिए यह पानी के मालकुल क्या करेगा इसको प्रस लगाएका इसको लगा है वागना नहीं है एकदम केल फॉली दिखना है वेन थेख यह देट इन दर फ्लूइड देन दरूइड अप्लाइड फॉस आने क्यों गवेड़ एंट और इसको उचानने के लिए लिक्वीड जो इक पानी इंपर कि तरह फोर्स लगा रहा है उसको क्या वोलेंञे वाइंड एंड पोस्ते हैं बॉलते हैं इस पूचता है वहीं क्या होता है जो इस सालीड पर एपलाई करता है वह अपने वालों के वराबर वाटर को वेट कर लेते हैं जीतना आता है वहीं क्या होता है होता है जो उसी उसारिड पर एपलाय करता है कौन राफ हता है जीसे आजाएगा जास के जो किनारे मौल हटे रहते रहते हैं तो पर चालने के लिए और जो फोर्स हो तो होता है और वयंट फोर्ज के बारे में किसे ने बताई था, आर्कमेडीज ने बताई था, कि वयंट फोर्ज कितना होता है, तो कोई साली डे उसको डुबाओ, वो अपने वालूम के वरावर वाटर डिस्पलेस करेगा, उस वाटर का वेट करलो, सब्सक्राइबinka poni याको कोई llesब्रोच्बेश में फोर्स इसके आपोजट गया होता है वाएन फोर्स रगता है और कुमें बाटी ढाल रहे हैं-ठीक है बार्टी डाला है जब ऐसे खिंशते जाते हैं तो उपर की तरफ क्या होता है就到 जो बार होता है उस पे फोर्स लगाते बिला है और एसे यहांकी जिलगा its अदसे वांधन पोग्लते है बांधने वाट अबहले है जो बाइप थैस Series Xo इसको बाटम में दबा दिया जैसे इसको अपना फोर्स अटाते हैं फिर उचल के ओपापस उपर की तरफ आता है तो यह देख लेटा एप्लाइड फॉर्स क्या हो गया ऐसे हैं और बायेड फोर्स कैसे हैं ऐसे जस्ट इसके अपोजिट होता है फोर्स को अपने अठाय प्लाइट इस लगाता है जिसको बाहें sage तो यह रहा बेटा आठके डेट में फ्लूइड क्या है इसके प्रैक्टिकली समझते हैं समझने के बाद कैसे लिखते हैं हैं तो यहां भी फाइनल एक बार हमें लिख लेते हैं कि आज मीडी साव ने क्या होता है यहां भी लिख लेना बेटा कि जो बाइंट फोर्स होता है यह किसके बार आब रहता है weight of the weight of the displaced इसको अगले वीडियो में और अच्छे से बताऊंगा अगला इसका कि कोई चीज क्यों डूपती है फ्लोड करती है सिंक करती है अब उसके बाद कर पादा दालते है जैसे पानी क्या करती है वहर की तरफ गिरती है उसको मतलब पर फोर्स किते हैं निकल गया इस में से बिस्थावित नूगी इस अब आउज और अगले वीडियों बताऊंगा इसी से रिलेटेड अगला पार कम सकम दो पार्ट और बनाऊंगा फिर उसके बाद आर्कमेडी प्रिंस्पल पढ़ेंगे फिर आगे इसे पढ़ते रहेंगे जाएसे वीडियो देखने के लिए बेटा बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग जहां रहें स्वस्त रहें मस्त रहें खुश रहें थैंक यू